नमस्कार मैं हो ससी आये जरगां की टॉप 25 पर्मोग खबर जनते हैं ग्री मंत्राले का एक आदेश 23 से वायरल हो रहा है जिसमें यह दवा किया जा रहा है कि ग्री मंत्राले ने 39 तक इसकूलों को बंद रखने का फसला किया है केंद्री ग्री सचीव के आदेश वाला यह मैसे 23 से वायरल है जिसमें 39 तक इसकूलों को बंद रखने का आदेश को नई गाइडलाइन में जारी आदेश बताया जा रहा है पी आईबी फैक्ट चेक में यह बताया गया है कि यह आदेश जो वायरल किया जा रहा है वा भरामक है केंद्र सरकार ने 30 नौबर तक इसकूल को बंद रखने का कोई आदेश जारी नहीं किया है मौसम विग्यान केंद्र के वह यहनको ने कहा है कि सुक्रोवार 6 नौबर से तापमान में गिरावर दर्ज की जाएगी और धीरे-धीरे सर्दी बढ़ने लगेगी हलाकि गुरुवार तक तापमान में ज्यादा उतार चाहा होता नहीं दीख रहा है मौसम विभाक के पुर्वान वान में कहा गया है कि 5 नौबर तक राजे का मौसम सुस्क रहेगा आसमान भी साप रहेंगे 6 नौबर से सर्दी बढ़ने लगेगी मौसम वेग्यान को का काना है कि वाई मंडल में नमी की कमी रहेगी दुमका ओप चुना मतदान आज कड़ी सुरक्षा के बिच बेरमों के साथ साथ दुमका में 3 नौबर 2020 को मतदान होगा दुमका विधान सवा ओप चुना होट सिट बना हुआ है जिस पर पूरे राज की निगाहे ठीकी हुई है बता दे कि चुना को संती पूर्ण एवन निस्पक संपन कराने के लिए परा मिलिटरी फोर्स की 26 कंपेनिया के अलावा जीला पूलिस बल आधी की तैनाति की गई है कुरोना काल के भी जार्खन वे या पाला चुना हो रहा है जिसमें समाने जनता जो मत दाता है वो अपना लोग तांतरिक अधिकार का परियोग करते वोट डालेंगे बता दे कि इसमें 368 मत दान केंद्रों में 2,50,720 मत दाता अपने मत अधिकार का परियोग करेंगे बिना license पताखा बेचने वाले पर होगी करवाई दिपाडी और छट पर बिना license पताखा बेचने वालो पर जिला प्रसासन करवाई करेगा इसके लिए टीम बनाया जाएगा प्रसासन की टीम दूकानों का आउचक निरिक्षन करेगी राची के अपर जिला दंडा अधिकारी लोकेस मिस्रा ने कहा है कि लाइसेंस के लिए आवेदन देने होंगे आवेदकों को आस्थाई रूप से बनाएगा कलस्टर में ही पटाकों की बिक्री करनी होगी नीजी स्कूल फिस मामले पर सुनवाई आज राची के नीजी स्कूलों में सिर्फ टिवसन फिस लेने के सरकार के आदेश को चुनोती देने वाली याजका पर मंगलवार को सुनवाई होगी या मामला हाई कोट के जस्टिस्ट राजे संकर की अधालत में सुनवाई के लिए सुची बद है पिछली सुनवाई के दवरान अधालत ने राज सरकार से जवाब तलब किया था इस संबन में जारखंड अंडेट प्राइवेट स्कूल एसोसेशन की ओर से हाई कोट में याजका दाखिल की गई है दो ती माही की लाइसेंस फिस माफ आज से खुलेंगे बार राची सहीद पूरे जाखंड के बार संचालकों ने मंगलवार से बार खोलने का फैसला लिया है उत्पात विभाग के सचीव बिनाय कुमार चोवे से सकरात्मक वार्ता होने के बाद बार अउनर एसोसेशन ने बार खोलने का नेना लिया है बिभाग के सचीव बिनाय कुमार चोवे ने एसोसियेशन के सदस्यों को अस्वास्त किया है कि सरकार जल्द ही दो तिमाही की लाइसेंस फिस माप करेगी 15 नौबर से धान अधिप्राप्ति का कारे प्राराम उपायुक्त ससीर अजन ने सोमवर को अपने कर्याले कक्ष में धान अधिप्राप्ति कारे की समिक्षा की जीले में धान अधिप्राप्ति का कारे 15 नौबर से प्राराम किया जाना है बतादे कि धान अधिप्राप्ति का कारप्रणाम होने से पूर्व अधिप्राप्तिक केंद्रों का चयन तथा चावल मिल का निबंदन एवं अधिप्राप्तिक केंद्र के साथ संबध्ता आवस्यक है इसके लिए उपायुक्त की अध्यक्षता में जिला अस्तर ये अनुस्रवन समीति का गठन किया गया गंभीर बीमारी के इलाज के लिए 11,72,000 की स्विक्रिती मुख मंत्री मुख मंत्री गंभीर बीमारी उपचार योजना के तहत लोगों को मदद पहुचाने को लेकर सोमवार को समीति के पदाधिकारी यमसदसियों की बैठक होई सदर अस्पताल परिशर में आवोत इस बैठक में 11,72,754 रुपए की राशी स्विक्रिती की गई उक्त रासी से गंभीर रूप से विमारी तीन लोगों का उपचार किया जाएगा तीन हजार रेल करमियों को सहयचार को रुपए वापस करने का आदेश राची रेल मंडल के तकरीबन 3,000 करमचारियों को रातरी बता के सहेचार को रूपए वापस करने होंगे इस समद में रेलवे बोड का आदेश आने के बाद राची रेल मंडल के करमचारियों में खलबली मच गई है बता देखी करमचारी इस फैसले के खिलाप एक जूट होगा है करमचारी इसे गलत बताते हुए फैसले को वापस करने की मांग कर रहे है गौतला भाय की रातरी डूटी करने वाले रेल करमचारियों को रेलवे रातरी बता देती है रेलवे बोर्ड ने फासला किया था कि जिस रेल करमचारी की बेसिक 43 और 600 रुपे से ज़्यादा है उसे अब रात्री बाता नहीं मिलेगा CBAC की दसवी बरावी परिक्षा में बढ़ाये जाएंगे परिक्षा केंद्रे CBAC दसवी और बरावी की परिक्षा को लेकर अभी से ही तयारी सुरू कर दी गई है इसे लेकर परिक्षा में कितने चात्र एक रुम में बैठेंगे या कक्षा में कितने बेंच लगाये जाएंगे इस पर CBAC ने अपनी तयारी सुरू कर दी है फिलाल CBSC एक रूम में बारा परिशार्थियों को बैठाने और बारा बेंच लगाने का फैसला लिया है बारा परिशार्थी अगर एक रूम में बैठाए जाएंगे तो उन्हें सेंटर की संख्या में बड़ोत्री करनी होगी जार्खन में 403 संक्रमितों के पुष्टी हुई जोराची से 122, बोकारों से 27, चत्रा आट, देवगर 35, धनबाज 50, दुमका 6, पूर्वी सिमूं 40, गडवा 13, गेडी 6, गोटा 10, गुमला 7, हजारी बग 8, जामतरा 3, खुटी 11, गोडारमा 6, लातेहा 4, लुर्दागा 4, पल सिमूं 12, मिले हैं, जार्खन में कुल संक्रमितों के संख्या 1,290, है, जबकि 96,480, लोग स्वास्थ हुए और 880, की मिलती हो गाई, भारत में के 37,592, मिले हैं, जबकि 58,524, लोग स्वास्थ भी हुए है, भारत में इस समय कुल एक्टिव केस 5,448, लोग जार्खन में एक्टिव केस 59, लोग स्वास्थ है, गुमला के घागरा में भाई बहन की हत्या करने वाले संदिकदों का पुलीस ने जारी किया पोस्टर, जार्खन पोलीस मुख्याले ने सो मोर को एक पोस्टर जारी कर हुई भाई बहन की हत्या क्यारो पित्तों की खोज के लिए आम जंता से स्वयोग मांगा है जारी पोस्टर में दो संदिग्दों की तस्वीर है और लिखा गया है कि पुलिस को इनकी तलास है इन स्दिग्दों की सुचना देने वालों की परचान गोपनिये रखी जाएगी और इनके एवाज में उचित इनाम दिया जाएगा मांचिनमस्तिका की पूजाकर निकलते द्वार पर गिरे दिपक परकास भाजपाक के जारखंड परदेश कारेकारी अध्यक दिपक परकास मांचिनमस्तिका के द्वार पर ही गिर पड़े उनके साथ हुआ या हादसा चंद पलों में ही वायरल हो गया बता दे कि स्वमवार की साम परदेश कारेकारी अध्यक दीपक प्रकास रजराप्पा माची निमस्तिका दर्बार में पहुंचे थे यहाँ पे वे जारखंड की दो सीटों पर हो रहे उपचुनाव के जीत का सिर्वाद लेने आये थे हाथियों के आतंक से निजात दिलाए वन विभाग तोरपा के विधायक कोचे मुंडा ने राजे के प्रधान मुखे सनरक्षक को असपस चेतामी दिया है कि दो दिनों के अंदर तोरपा और कर्रा परखंड शेत्र में आतंक मचा रहे जंगली आतियों को दूसरी और खदेरा जाय और गरामिनों को उनके आतंक से निजात दिलाए और याथा शेत्र की जानता सडकों पर उतर कांदोलन करेगी विदायक मुंडा ने सोमवार को राची के डुरेंडा इस्थित वन भावन जाकर प्रधान मुखे वन संडक शक और अधिकारियों से मुलकात की और उन्हें जनकारी दी खोंटी जिला से लेवी वसुन ने आये पीलेफाई के तीन उगरवादियों को पुलिस ने दवोचा है लेवी वसुन ने जा रहे पीलेफाई के तीन उगरवादियों को पुलिस ने दविवार की रात गिरफतार कर लिया है एस पी आसुतोस सेखर ने बताया कि उन्हें गुप्त सुर्थना मिली थी कि पीलेफाई उगरबादी का दास्ता लेविया सुनने के लिए मुरहू थाने के केसें जंगल में पहुंचे हुए है चुनाव नतीजों से पहले बाहर आना चाहते हैं लालू यादव चारा घोटाला के सजयापता लालू परसाद ने दुमका कोसागार से अवयद निकासी के मामले में दायर जमानत याचका पर जल्द सुनवाई का आगरा हाई कोट से किया है इसके लिए हाई कोट में अवयदन देकर कहा गया है कि 6 नवंबर को लालू से समदित एक मामले की सुनवाई है इस दिन जमानत याचका पर भी सुनवाई की जा है धनबाद सड़क दुरगाटना में एक परिवार से पांच की मत धनबाद में सोमवार सुबा पूर्वी टुंडी के गोविंदपूर साहिव गंज मुखे सड़क पर पगला मोड के पास सड़क दुरगाटना में 5 लोग की मत हो गई इस विजम सड़क हाद से में सिर्फ कार्ट चालक की जान बची है उसे गंबीर हालत में धनबाद के PMCH में भरती कराया गया मरने वाले सभी लोग पाकूर नगर थाना चेत्र के पंडित मोहले के एक ही परिवार के सदस्य थे राजे में एड़वोकेट प्रोटेक्शन एक्ट लागू हो राजे के अधिवक्ताओ के साथ लगतार घटनाय घट रही है इसी मुदे को लेकर सोमः को All India Lawyer Forum के परदेश अधियक्ष दिपेश कुमार निराला और महा सचीव सत्यंद्र परसाद ने जारखन इस्टेट बार कॉंसिल के अधियक्ष राजेंद्र किष्ण से मुलकात कर गयापन सोपा जिसमें अधिवक्ताओ के साथ लगतार हो रही घटनाओ पर संग्यान लेते हुए करवाई सुनेशीत करवाने और इसके लिए जारखन एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट लागू करवाने की बात है अवैद रूप से कुईला लेकर आ रहे साथ ट्रक जब्त है उन्होंने बताया कि या ट्रक पछिम बंगान के अला हर्खा नाम के ब्यक्ती ने बनारस की मंडिक के भेजे थे पलामू में भैक्सिन को लेकर जिला टास्पोर्ज की बैठक लोग डर नहीं कोविन टेस्ट करवा है खुद को और अपने परिवार को कोविन से बचाए उक्त बाते उपायूक ससीर अंजन ने कही वेस्वोम वार को जिला टास्पोर्ज की बैठक के दरान जिला में कोविन-19 के रोक्थाम के लिए हो रहे कार्यों और मजूद स्वास इंफ्रास्ट्रक्चर की समिक्चा की बैठक में कोविन-19 को लेकर जिला में की जाने वाले तैयारे की भी समिक्चा हुई धन्यवाद